वेल्कम बैक टो माई चैनल टिप्स एंट्रिक संगीता आज मैं आपको बताऊंगी कि हमने सदा बहार के प्लांट्स को कैसे हैंगिंग पॉट में लगाया है और कितने सुंदर से उसमें फ्लाबरिंग हो रहा है आज मैं अपने वीडियो में दिखाऊंगी तो देखिए मेरा सदा का का प्लाइट्स लगाया हुआ है यह कॉमन हमारा सदा बहार का प्लांट्स से जो अर जग मिल जाता है और देखिए कितनी सुन्दर से यह धूप भी नहीं आता है बस दसülदों नो मिनेट दूप कभी कभी अगर बहुत अच्छे से धूप बाहार में हुआ तब आ पाता है इस जगह पे जिस जगह पे हमने इसको लगाया हुआ है तो वहां 10-15 मिनट पूरे दिन में यहां धूप आता है और देखे कितने अच्छे से यह ग्रो कर रहा है इसमें देखिए फूल भी खिल रहा है, फ्लावरिंग भी अच्छे तरीके से हो रहा है, और ये हमारा, ये जो दूसरा हमारा सदा बहार का प्लांट है, देखिए कितने सुन्दर से इसमें फ्लावरिंग हो रहा है, बहुत फ्लावरिंग इसमें हो रहा है, देखिए और ये हमारा तीसरे कलर का है, इसका कलर देखिए, ये तीसरा वाला सदा बाहर का प्लांट से, देखिए कितना सुंदर से इसमें बहुत जादा धूप ना होने के वावजूद यहां फ्लावरिंग अच्छे से हो रहा, देखिए इसमें पहले भी कितना हो चुका है, जो जिस से कली भी इसमें निकल रहा है, देखिए, इतने सुंदर से इसमें हर जगर से कली निकल रहा है, ऐसा नहीं कि धूप ना होने के वज़े से इसमें फ्लावरिंग नहीं हो रहा है, बढ़ हां थोड़ा कम हो रहा है, अगर इसको पूरा सनलाइट मिलेगा, तो बहुत जरूर कीजिए, थैंक यू